नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM, मैं हूं आपके साथ सिमरन। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। सभी पार्टियों ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा भी कर दी है, सभी उम्मीदवारों ने अपने नामांकन भी कर दिए हैं, लेकिन बीजेपी की मुसीबत कम होने का नाम नहीं ले रही है। बीजेपी द्वारा जारी की गई उम्मीदवारों की पहली लिस्ट के बाद से बगावत शुरू हो गई है। टिकट न मिलने से नाराज विधायकों और नेताओं ने बीजेपी पार्टी को छोड़कर अन्य पार्टियों में शामिल हो गए थे, लेकिन इसके बाद भी बीजेपी ने अपने रवैये में बदलाव नहीं लाया, जिसके चलते एक के बाद एक कई बड़े नेताओं ने बीजेपी का साथ छोड़ दिया। आपको बता दें कि 2014 में सत्ता में आए मोदी ने जनता को झूठ बोल बोल कर लगातार 10 सालों तक गुमराह करने का काम किया है और जनता के हित के लिए कोई काम नहीं। देश में महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार लगातार बढ़ते ही चले जा रहे हैं। सरकार अपने सभी दावों पर फेल होती दिखाई दे रही है और मोदी ने चुनाव से पहले जनता से वादे किए थे, वे एक भी वादे आज तक पूरे नहीं हुए हैं और धीरे-धीरे जनता का भरोसा बीजेपी से टूट गया है, जिसका बहुत बड़ा खामियाजा बीजेपी को 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने को मिला। और मोदी की एक भी रणनीति काम नहीं आई और बीजेपी बहुमत के आंकड़े को भी नहीं छू पाई और 240 सीटों पर सिमट के रह गई। बता दें कि मोदी 2014 में सत्ता में आने के बाद से जनता को सिर्फ गुमराह करने का काम किया है और जनता की समस्याओं पर तनिक भी ध्यान नहीं दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप बीजेपी का हाल बहुत निचले स्तर पर पहुंच चुका है। जनता मोदी और बीजेपी के नाम से नफरत करने लगी है। अब जनता को मोदी की गारंटी पर कोई भरोसा नहीं रह गया है। आपको बता दें कि मोदी सबसे सब, जब से सत्ता में आए हैं तब से उन्होंने सिर्फ नारे देने का काम किया है, जैसे एक अकेला सब पे भारी, मोदी की गारंटी, 400 पार समेत तमाम ऐसे नारे आए जिनका जनता ने भी भरपूर समर्थन किया, लेकिन कोई भी वादा उनका पूरा नहीं हुआ। वहीं लोकसभा चुनाव 2024 के बाद से मोदी सभी नारों को बोलना ही भूल गए और चेहरों की चमक गायब हो गई। वहीं मोदी को पता चल चुका है कि उनका कोई भी क्रेज जनता के बीच में नहीं बचा है। अब जनता का मन बदल गया है और जनता ने मोदी की बातों को सुनना बंद कर दिया है, जिसको देखते हुए मोदी ने विधानसभा चुनावों की कमान अमित शाह के हाथों में सौंप दी है। लेकिन महाराष्ट्र के मुद्दों को सुलझाने में अमित शाह भी पूरी तरह से फेल हो गए हैं और महाराष्ट्र बीजेपी के बड़े नेताओं ने पार्टी में बगावत कर दी है और दूसरी पार्टियों में जाके शामिल हो गए हैं। आपको बता दें कि टिकट बंटवारे को लेकर बीजेपी में मची भगदड़ को देखते हुए बीजेपी नीत महायुति की दिल्ली में कई बैठकें हुई, लेकिन इन बैठकों में भी कोई फायदा नहीं हुआ और बीजेपी में भगदड़ मच गई। अमित शाह बीजेपी में मची भगदड़ को संभाल भी नहीं पाए और मिली जिम्मेदारी को बखूबी निभा भी नहीं पाए। मोदी ने जो जिम्मेदारी दी थी उसमें पूरी तरह से फेल हो गए। आपको बता दें कि जब अमित शाह एक राज्य को संभालने में पूरी तरह विफल हैं तो वो पूरे देश की जनता को कहां से संभाल पाएंगे। बता दें कि महाराष्ट्र चुनाव बीजेपी के लिए किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं है। महाराष्ट्र की जनता अनेक समस्याओं से जूझ रही है, लेकिन शिंदे ने जनता के लिए कोई काम नहीं किया है। मराठा आरक्षण का मुद्दा भी बीजेपी पर चल रहा है।
मनोज जारंगे में विधानसभा चुनाव में बीजेपी के खिलाफ उम्मीदवार उतार दिए और चुनावी बिगुल फूंक दिया, जिससे कि महायुति की चिंता और बढ़ गई है। बता दें कि बीजेपी की एक मुसीबत खत्म नहीं होती है कि दूसरी मुसीबत जन्म ले लेती है। बीजेपी के नेता पार्टी हाईकमान की जमकर पोल खोल रहे हैं। पार्टी नेताओं का कहना है कि पार्टी के अंदर हम लोगों की बातें सुनी नहीं जाती हैं। पार्टी में किसी भी नेता से कोई सलाह नहीं लिया जाता है। जो भी फैसले होते हैं वो फैसले पार्टी के दो तीन लोग ही लेते हैं। जब पार्टी में पार्टी नेताओं की नहीं सुनी जाती है तो फिर जनता की आवाज को कौन सुनेगा? आपको बता दें कि जब से देश में बीजेपी सत्ता में आई है तब से जनता की आवाजों को दबाने का काम किया जा रहा है। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ बीजेपी का गुलाम बन के रह गया है। देश में क्राइम इतना बढ़ गया है जो कंट्रोल से बाहर है और गोदी मीडिया में सबसे खबरें चलाई जा रही हैं कि देश प्रगति के पथ पर लगातार आगे बढ़ रहा है। आए दिन देश में हिंसा हो रही है, महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहे हैं, लोगों के अंदर से पुलिस का डर खत्म हो गया है। वहीं जब रक्षक ही भक्षक बन जाए तो देश का क्या होगा? आप इसका अंदाजा लगातार देश में हो रहे अपराधों को देख के लगा सकते हैं। महिला सुरक्षा का दावा करने वाली बीजेपी महिला की सुरक्षा करने में पूरी तरह से फेल साबित हो रही है। बता दें कि देश की कानून व्यवस्था से लेकर के सब कुछ ध्वस्त हो चुका है। सरकार अपराध रोकने में नाकाम साबित हो रही है। बेरोजगारी चरम पर है। देश में रोजगार खत्म हो चुका है। महंगाई ने जनता की कमर तोड़ दी है, लेकिन सरकार मूक दर्शन बनी सब कुछ देख रही है। सरकार को बस अपनी सत्ता की ही पड़ी है। मोदी को बस पीएम बनने की चाह है। देश की जनता से कोई मतलब ही नहीं है। राम राज्य की बात करने वाली बीजेपी ने रावण राज पैदा कर दिया है। वहीं जनता को बलगराने के लिए मोदी ने मुफ्त राशन योजना और किसान सम्मान निधि जैसे योजना लॉन्च किया है, जिससे कि गरीबों को हर माह पांच किलो राशन दिया जाता है। इसी के जगह गरीबों को रोजगार दो, वो अपना गुजारा बहुत बेहतरीन तरीके से कर लेंगे। लेकिन सरकार चाहती नहीं है कि देश की जनता आगे बढ़े। इसका भी बहुत बड़ा कारण है कि जनता मोदी के जुमलों को समझ नहीं पा रही है। अगर मोदी जनता को रोजगार देने, अच्छी शिक्षा देगी तो देश की जनता जागरूक होगी और सरकार से अपने हक को लेकर सवाल करेगी, जिसका जवाब मोदी को जनता को देना पड़ेगा। आपको बता दें कि महान दार्शनिक ने कहा था कि अगर किसी देश पर राज करना है तो उस देश की शिक्षा व्यवस्था को ध्वस्त कर दो। मोदी जी ने वही किया है, शिक्षा के स्तर को बिल्कुल खत्म कर दिया है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले कुछ दिन पहले बीजेपी प्रवक्ता साइना एनसी ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को मौजूदगी में शिवसेना शिंदे गुट का दामन थामा। सोमवार को शिवसेना ने अपने पंद्रह उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की, जिसमें साइना को मुंबा देवी निर्वाचन क्षेत्र से चुनावी मैदान में उतारा गया है। यानी उन्हें टिकट भी मिल गया है और वो मुंबा देवी से चुनाव लड़ेंगी। साल 2009 से इस सीट का प्रतिनिधित्व कांग्रेस के अमीन पटेल करते चले आ रहे हैं। वहीं शिवसेना में शामिल होने के बाद साइना ने कहा कि मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और महायुति के नेतृत्व एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस और अजित पवार को धन्यवाद देना चाहती हूं, क्योंकि मेरा मानना है कि ये मेरे लिए मुंबई वालों की सेवा करने और ये दिखाने का मौका है कि हम यहाँ पे क्षेत्र में प्रधान सेवक के रूप में हैं। मैं जिंदगी भर साउथ मुंबई में रही हूँ और मुझे एहसास है कि यहाँ के नागरिकों को किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, चाहे वो क्लस्टर विकास हो, लेकर सफाई या खुली जगह हो। मैं मुंबई के लोगों के लिए कमिटेड हूँ। उन्होंने आगे कहा कि यह हमेशा महायुति नेतृत्व की तय करता है कि किस उम्मीदवार को कहां से मैदान में उतारा जाना चाहिए। मैं सिर्फ विधायक नहीं बनना चाहती हूं, बल्कि मैं लोगों की आवाज बनना चाहती हूं। मेरा मानना है कि ये प्रशासन, कानून और जनता की समझ है और अच्छे से दिखाने की जरूरत है। मैं लोगों को बताना चाहूंगी कि मेरा कोई पीए नहीं है, मैं उसकी सभी कॉल्स का खुद जवाब देती हूँ और मैं अपने नागरिकों और अपने सभी वोटर्स के लिए हमेशा जवाबदेह रहूंगी। पहले कहा जा रहा था कि बीजेपी की ओर से साइना को वर्ली विधानसभा क्षेत्र से मैदान में उतारा जाएगा, लेकिन फिर वर्ली सीट से शिवसेना के उम्मीदवार आदित्य ठाकरे के सामने शिवसेना शिंदे गुट की ओर से मिलिंद देवड़ा के नाम का ऐलान किया गया। वर्ली महाराष्ट्र की एक हाई प्रोफाइल सीट है जिस पर इस बार त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिलेगा, क्योंकि एमएनएस ने संदीप देशपांडे को इस सीट से मैदान में उतारा है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर अब तो सभी सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान भी हो चुका है, इसके ऊपर प्रचार भी जोरों पर चल रहा है। लेकिन इस समय सोशल मीडिया पर बीजेपी नेता और पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस का एक बयान चर्चा में बना हुआ है। असल में उन्होंने कहा है कि बीजेपी अपने दम पे अकेले महाराष्ट्र में नहीं जीत रही है। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि बीजेपी अकेले अपने दम पे राज्य में नहीं जीतने वाली है, क्योंकि वो सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरेगी। एकनाथ शिंदे की शिवसेना और अजित पवार की एनसीपी के साथ मिलकर जरूर हम महायुति की सरकार बनाने जा रहे हैं। वैसे तो मैं अनुमान लगाना पसंद नहीं करता हूं, लेकिन इतना जरूर कह सकता हूं कि महायुति के पास एक एज रहने वाला है, हम आराम से बहुमत हासिल कर लेंगे। इस खबर फिलहाल बस इतना ही। ऐसी तमाम राजनीतिक खबरों के लिए बने रहें और जुड़े रहें 4PM के साथ। धन्यवाद।